हाय, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं The lallantop. एक बार फिर शुरू है हमारा प्रोग्राम जिसका नाम है Social List. देखो देखो वो आ गया। कौन? वही जिसका इंतजार ग्यारह तहसीलों की पुलिस, मैं, आप, हमारा ऑफिस सब कर रहे थे, जिसके आने के लिए हैशटैग चलाए जा रहे थे, जिसके आने से गर्मी बढ़ गई, मतलब मई आ गया और सच में गर्मी बढ़ ही गई। आखिरकार शो का प्रोड्यूसर रवि ऑफिस आ गया है और एकदम फुल हाई जोश के साथ काम कर रहा है। तस्वीर आप भी देख लीजिए। शो की करते हैं शुरुआत। सबसे पहले जानते हैं कि आज के शो में क्या है खास। अपने बाहरी वाले ट्वीट को लेकर निशाने पर आए kejriwal. साइकिल से फूड डिलीवर करने वाले को पुलिस ने दे दिया गिफ्ट। बिहार के टीचर ने अनोखे स्टाइल में छात्रों को दिया यूनिक ज्ञान। और पिक ऑफ the day में आपको दिखाएंगे कतई रियल और थ्री डी टाइप की पेंटिंग। लेकिन इस सबसे पहले सोशल मीडिया के आज के दिन के मुख्य समाचार। पहली सुर्खी एम पी से आई है। हाल ही में राजस्थान से एक खबर आई थी जिसमें एक व्यक्ति साइकिल से खाना डिलीवर करता है और फिर एक लड़के की मदद से सोशल मीडिया कैंपेन चलाकर उसे बाइक दिलाई जाती है। अब ऐसी ही कुछ खबर एम पी से आई। हालांकि यहाँ कोई कैंपेन नहीं चला, बल्कि पुलिस ने ही उसको बाइक दिला दी। इंदौर के विजयनगर में जय हल्दे नाम का एक बंदा साइकिल से खाना डिलीवर करता था। वहाँ के थाना प्रभारी तहजीब काजी ने जय हल्दे को देखा और फिर उसको एक बाइक दिलवा दी। इसके लिए तहजीब ने थाने के बाकी साथियों से भी मदद ली। घटना काफ़ी चल रही है और लोग पुलिस की तारीफ कर रहे हैं। लोगों का कहना है कि पुलिस का ऐसा मानवीय चेहरा लोगों का विश्वास और बढ़ाता है। वैसे लोग तो कह रहे हैं कि ये भी हो सकता है कि उसके पास बाइक पहले से रही हो, लेकिन पेट्रोल के बढ़ते दाम के कारण साइकिल से वो खाना खाना डिलीवर करता रहा हो। बाकी आपको क्या लगता है वो कमेंट करके बता ही सकते हैं। एक वीडियो और सामने आया। ये वीडियो बिहार के एक सरकारी स्कूल का है और इसमें टीचर गाना गा रहे हैं। टीचर गाना गाकर बच्चों को लू में घर से बाहर नहीं जाने की सलाह दे रहे हैं। ये टीचर जब दिल ना लगे दिलदार गाने की तर्ज पर अपना मेक इन बिहार देसी गाना गा रहे हैं और बच्चों को लू से बचने की सलाह दे रहे हैं। साथ ही उन्होंने गले में दो बोतलें भी लटकाई हुई हैं। वीडियो टीचर्स ऑफ बिहार के ट्विटर अकाउंट से शेयर किया गया। वीडियो समस्तीपुर के प्राथमिक कन्या विद्यालय का बताया जा रहा है। वीडियो काफ़ी चल रहा है। लोग इस क्रिएटिव तरीके के लिए टीचर की तारीफ करते नहीं थक रहे।
ना जाना ना जाना ना जाना ना जाना, जब धूप रहे खूब तेज तो बाहर ना जाना, खुद को रखना घर में सहेज कि बाहर ना जाना, ना जाना ना जाना।
एक वीडियो विदेश से आया है, एकदम बॉलीवुड स्टाइल का वीडियो है। वीडियो में दिख क्या रहा है कि एक बंदा मेट्रो के ऊपर खड़ा होकर ट्रैवल कर रहा है। इसे ट्रैवल क्या ही कहें, मतलब एकदम रियल टाइम में एडवेंचर कर रहा है। वीडियो न्यूयॉर्क का बताया जा रहा है। एक यूजर ने लिखा कि ये बंदा तो असल में सबवे सर्फर गेम खेल रहा है। कईयों ने इसको स्पाइडरमैन बता दिया। बाकी वीडियो बहुत खतरनाक है, वायरल हो रहा है तो हमने दिखा दिया। इसको ट्राई मत करने लगिएगा खुद दिल्ली मेट्रो में, पता चले कि मतलब क्या ही कहने।
जाने माने यूट्यूबर गौरव तनेजा को इंटरनेट पर खासा ट्रोल किया गया। फ्लाइंग बीस्ट नाम से मशहूर गौरव तनेजा ने एक दिन पहले ही गृह प्रवेश की तस्वीर शेयर की और साथ में लिखा कि हिंदू धर्म विज्ञान आधारित जीवन जीने का एक तरीका है। दरअसल वो एक पुरानी खबर के आसपास की बात कर रहे थे जिसमें एक परिवार ने यह दावा किया था कि भोपाल गैस ट्रेजेडी में उनके यहाँ हवन के कारण जहरीली गैस का कोई असर नहीं हुआ। लोग दावे करते हैं कि ये बात तब भी खूब चली थी और भोपाल में त्रासदी के समय लोगों के घर खूब हवन होने लग गए थे। वहीं कुछ पुराने लोग कहते हैं कि रात को हवन कौन ही करता है। तो गौरव ने ऐसा ही कुछ लिखा कि उन्नीस सौ चौरासी के भोपाल गैस लीक कांड में दो परिवारों को कुछ नहीं हुआ था। इसकी वजह ये थी कि वो रोज हवन करते थे, जो कि प्रदूषण का प्राकृतिक इलाज है। ये ट्वीट आने के बाद गौरव को लोगों ने ट्रोल किया। कमाल की बात यह है कि गौरव ने आई I T से पढ़ाई भी की है। एक यूजर ने लिखा कि ना ही नेहरू जी आई I T बनवाते और ना ही एक दिन हमें ये सब कुछ देखना पड़ता। लोगों ने पोस्ट को मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन में भी रिपोर्ट कर दिया। एक और यूजर ने लिखा कि इसी हवन में अपनी आई I T की डिग्री भी जला दो। एक तीसरे यूजर ने लिखा कि जब आपके पास फोटो के लिए कैप्शन ना हो और आप ऐसे ही कुछ भी बकवास पेस्ट कर दें। अब चलते हैं दिन के बड़े ट्रेंड्स की ओर। दिन की बड़ी खबर arvind kejriwal से जुड़ी आई। वही kejriwal जो कुछ बोल दें तो खबर बन जाती है और ना बोले तो बड़ी खबर बन ही जाती है। एक दिन पहले एक मई को arvind kejriwal ने एक ट्वीट किया जिस पर विवाद खड़ा हो गया। अपने ट्वीट में arvind kejriwal ने लिखा कि महाराष्ट्र के सी आर पाटिल गुजरात भाजपा अध्यक्ष हैं। भाजपा को अपना अध्यक्ष बनाने के लिए एक भी गुजराती नहीं मिला। लोग कहते हैं ये केवल अध्यक्ष नहीं, गुजरात सरकार यही चलाते हैं, असली सी एम यही हैं, तो गुजरात के लोगों का घोर अपमान है। इसके बाद लोगों ने arvind kejriwal को बता दिया कि वो खुद हरियाणा से हैं और दिल्ली के सी एम हैं। लोगों ने कहा कि आप तो खुद हरियाणा में पैदा हुए थे। एक ने लिखा कि raghav chadha कौन से पंजाब से हैं जो पंजाब की तरह से राज्यसभा में भेज दिया गया। दूसरे यूजर ने लिखा कि बांट दो, धर्म जात पात सियासत के पुराने हथकंडे हो गए, अब देश में राज्यों को बांट रहे हैं। क्षेत्रवाद का जहर इतना फैला दो कि एक राज्य के लोगों का दूसरे राज्य में जीना किसी दूसरे देश की नागरिकता लेना जितना कठिन हो जाए, लेने जितना कठिन हो जाए। सियासत के लिए इस देश को और कितना नुकसान पहुंचाओगे नेताओं। तीसरे यूजर ने लिखा कि तुम जो दिल्ली में बैठकर पंजाब चला रहे हो उसका क्या। एक और यूजर ने लिखा कि kejriwal जी गुजरात में ये फॉर्मूला काम नहीं करेगा, हम गुजराती केवल राष्ट्रीयता में विश्वास करते हैं, अच्छा रहेगा कि प्लान बी पर फोकस करें। एक और यूजर ने लिखा कि अंग्रेज भी यही फूट डालो और राज करो वाला काम करते थे और आप भी अब यही कर रहे हैं। kejriwal राजनीति नहीं करते, गंदी राजनीति करते हैं। सोशल मीडिया पर एक बार फिर से बात Ashish Mishra की हुई, ऑब्वियसली मेरी नहीं, थार वाले Ashish Mishra की। एक अखबार की कतरन चली कि जेल में रहते हुए आशीष को वी I P treatment दिया जा रहा है, उसके लिए चार कूलर लगे हैं और खाना भी घर से आता है, मतलब ऐसी सुविधा कि बड़ी बड़ी होटलें फेल हैं। खबर आते ही लोगों ने Ashish Mishra को जमकर ट्रोल किया। कईयों ने हर बार की तरह मुझे टैग करते हुए असली बंदे की क्लास लगा दी। ट्विटर पर हैशटैग मुजरिम है वी I P नहीं, ये ट्रेंड चला। एक यूजर ने लिखा कि एक अपराधी को वी I P treatment क्यों मिल रहा है और असली पीड़ितों को झूठे केसों में फंसाकर अभी भी जेल में रखा गया है। एक दूसरे यूजर ने लिखा कि निर्दोष किसान झूठे केसों में अंदर क्यों हैं, जबकि असली अपराधी को जेल में वी I P treatment दिया जा रहा है। लोगों ने मामले पर कई सारी बातें की। एक और यूजर ने लिखा कि इसे यू पी की जेल से निकालकर बंगाल या पंजाब की जेल में भेजना चाहिए। बाकी मुझे चिढ़ चार कूलरों के होने से नहीं बल्कि ये सोच के हो रही है कि चार कूलर जलाने के लिए चलाने के लिए जेल में लाइट आ भी रही है। पूरे देश में फैली Azaan, लाउडस्पीकर, Hanuman Chalisa के बहस के बीच एक अच्छी खबर बिहार से आई। बिहार में सांप्रदायिक सौहार्द की एक ताजी मिसाल देखने को मिली। बिहार के पटना में एक मंदिर और मस्जिद पचास मीटर की दूरी पर स्थित हैं। जब मस्जिद में Azaan होती है तो मंदिर में लाउडस्पीकर पर भजन बंद कर देते हैं और वहीं जब भक्त मंदिर में आते हैं तो मस्जिद में उन्हें पानी पिलाने जैसी व्यवस्थाएं की जाती हैं। रामनवमी के दिन मस्जिद से भक्तों को शरबत पिलाया गया था। खबर काफ़ी चल रही है। मंदिर के चेयरमैन किशोर कुणाल ने कहा कि ना तो हमें Azaan से दिक्कत है और ना ही उनको भजनों से दिक्कत है, हम आपस में भाईचारा बनाए रखते हैं। खबर सामने आने के बाद लोगों ने नेताओं को ताना मारा। एक यूजर ने लिखा कि यही असली भारत है, आपस में मत बटिए, हम एक साथ खड़े रहते हैं तो मजबूत रहते हैं। एक और यूजर ने लिखा कि दो हज़ार चौदह से पहले भारत में ये सब आम बात थी, लेकिन इसके बाद अब ये हेडलाइन बनने लगी है। Social List में अब बारी है पिक ऑफ the day की, हमारा वो सेगमेंट जहां हम आपको दिखाते हैं कोई अच्छी तस्वीर, अकाउंट, हैंडल, चैनल और बताते हैं हमको बड़ा झामफाड़ लगा। आप भी देखिए। आज पिक ऑफ the day में बात करेंगे एक पेंटिंग की। वेदांका नाम की ट्विटर यूजर ने एक पेंटिंग बनाई जिसकी तस्वीर काफ़ी चल रही है। तस्वीर मैगी के पैकेट की है। तस्वीर को देखकर आप बता नहीं पाएंगे कि ये एक पेंटिंग है, एकदम थ्री डी पेंटिंग है और लगता है कि मानो एकदम असली पैकेट रखा हो। इसके पहले भी वेदांका ने फिल्टर कॉफ़ी की पेंटिंग बनाई थी जो काफ़ी चली थी, हमने आपको दिखाई भी थी, उनका इंस्टा हैंडल भी आपको दिखाया था। बाकी आज के Social List में इतना ही, कल तो छुट्टी है, अब मुलाकात होगी सीधे परसों। तब तक के लिए हम चले, टाटा।